Hello people, hope you all are doing well. आज हम लोग एक नया एक्ट शुरू करेंगे जिसका नाम है Limitation Act 1963। ये आपके judiciary एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग judiciary एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही इसे पढ़ेंगे। सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं। तो इसका साइटेशन है एक्ट नंबर 36 ऑफ 1963। 1963 का ये एक्ट नंबर 36 है। इसकी एनैक्टमेंट डेट है फिफ्थ अक्टूबर 1963। कमेंसमेंट डेट है फर्स्ट जनवरी 1964। ये एनैक्टमेंट डेट और कमेंसमेंट डेट दो, दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका extension to the whole of India, पूरे इंडिया पर ये एक्सटेंड करता है। अप्लाइज कहाँ कहाँ होता है तो सूट पर, अपील पर, एप्लीकेशन पर और पिटिशन पर। इतना जानने के बाद हम ये समझ लेते हैं कि Limitation Act आखिर बनाया क्यों गया। देखो, Limitation Act इसलिए बनाया गया ताकि जो सूट्स फाइल किए जाते हैं या फिर जो अपील फाइल की जाती है, जो एप्लीकेशन फाइल की जाती है, जो पिटिशन फाइल की जाती है, उसके लिए एक प्रिस्क्राइब्ड पीरियड हो लोगों के पास, एक प्रिस्क्राइब्ड पीरियड हो, एक उनके पास लिमिट हो कि इसी टाइम लिमिट में आप अपना सूट फाइल कर सकते हैं। तो वही कुछ प्रोविजंस हम लोग Limitation Act 1963 में पढ़ेंगे। इसके इसेंशियल फीचर्स हैं, कंटेन्स 32 सेक्शंस, सिर्फ इसमें 32 सेक्शंस हैं और 137 आर्टिकल्स हैं। मिनिमम पीरियड जो इसमें लिमिटेशन का दिया हुआ है, मतलब आप किसी भी चीज़ को फाइल करने के लिए जो मिनिमम लिमिटेशन पीरियड इस एक्ट में दिया है वो 10 दिन का दिया है और जो मैक्सिमम पीरियड ऑफ लिमिटेशन है वो 30 साल तक का दिया हुआ है। It prescribes the time limit for filing suit, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि ये क्या करता है, ये टाइम लिमिट को प्रिस्क्राइब करता है सूट फाइल करने के लिए, अपील फाइल करने के लिए, एप्लीकेशन फाइल करने के लिए, within which an aggrieved person can approach the court और रिड्रेस फॉर जस्टिस। ये लिमिटेशन पीरियड किस लिए दिया जाता है? सूट फाइल करने के लिए दिया जाता है, अपील फाइल करने के लिए दिया जाता है, एप्लीकेशन फाइल करने के लिए दिया जाता है, जिसमें जो अग्रीव्ड पर्सन है, जिसको इंजरी हुई है, किसी, किसी ने उसको कोई इंजरी पहुंचाई है, कोई हानि पहुंचाई है, तो किस समय क्या टाइम उसको दिया जाएगा कि वो कोर्ट में जा करके अप्रोच कर सकता है जस्टिस के लिए। अब देख लेते हैं कि किन दो लीगल मैक्सिम्स पर ये Limitation Act बेस्ड है। तो सबसे पहली है इंटरेस्ट री पब्लिकी ut sit finis litium. I know it's hard to pronounce, लेकिन सिर्फ आपको इसको याद रख लेना है, मतलब स्पेलिंग से आप इसको दोनों ही जो मैक्सिम है याद रखो, क्योंकि कभी-कभी जो है लिखने के लिए भी आ जाता है, यानी मेंस के पेपर में भी आ जाता है और प्री में तो ऐसे ही एमसीक्यूज में पूछ लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट कि क्या नाम है। तो सबसे पहली जो है, it is in the interest of the state that there should be an end to a litigation. ये स्टेट के इंटरेस्ट में है कि जो लिटिगेशन है, जो भी केस फाइल किया गया है, उसे जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। तो सबसे पहली लीगल मैक्सिम ये है। दूसरी, फिर I am not reading it, दूसरी मैक्सिम का मतलब ये है the law will assist only those who are vigilant with their rights and not those who sleep upon it. देखो, लॉ सिर्फ उन्हीं लोगों की मदद करता है या फिर उन्हीं को सिर्फ असिस्ट करता है जो कि अपने राइट्स को लेकर के विजिलेंट है, ठीक है। मानो अब किसी केस को फाइल करने के लिए तीस साल तक का समय आपको दिया गया, ठीक है, अब उस तीस साल तक के समय में आपने सूट फाइल ही नहीं किया, तो फिर इसका यही मतलब हुआ कि आप अपने राइट्स को लेकर के विजिलेंट नहीं हो। इसीलिए Limitation Act बनाया गया है कि जितना भी समय दिया जा रहा है आपको उस समय में अपना सूट फाइल करना होगा। And not for those who sleep upon it, जो उसको लेकर के अपनी राइट्स को लेकर के विजिलेंट ही नहीं है तो फिर लॉ उन्हें असिस्ट कैसे कर सकता है, ठीक है। अब इस एक्ट का पर्पस क्या है? Its main objective is to provide a specific time frame. इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि स्पेसिफिक टाइम फ्रेम जो है वो दिया जा सके within which a person can file a suit in a court, जिसके अंतराल में एक पर्सन सूट फाइल कर सकता है कोर्ट में। ये जो एक्ट है ये एग्जॉस्टिव इन नेचर है। एग्जॉस्टिव का मतलब ये है कि इसमें अमेंडमेंट होते रहते हैं, मतलब कुछ भी नई चीज़ इसमें आप ऐड कर सकते हो। It is a procedural law, ये प्रोसीजरल लॉ है क्योंकि ये प्रोसीजर बताता है कि किस तरीके से आपको लिमिटेशन आपका वर्क करता है, लिमिटेशन पीरियड वर्क करता है। Law of limitation bars judicial remedy, not extinguish the right. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके प्री में, अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स देखोगे तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो सेंटेंस यहाँ पे मैंने बोला ये ट्रू है या फॉल्स है। तो इसमें क्या लिखा है कि जो, जो लॉ ऑफ लिमिटेशन है ये सिर्फ आपकी जुडिशियल रेमेडी को बार करता है, टाइम बार्ड कर देता है आपकी जुडिशियल रेमेडी को, लेकिन आपका जो राइट है उसको एक्सटिंग्विश नहीं करता। जो आपका जुडिशियल रेमेडी पाने का जो राइट है उसको ख़त्म नहीं करता है, बस एक टाइम लिमिट दे देता है, एक टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब कर देता है, उसको टाइम बार्ड कर देता है। लेकिन इसका एक्सेप्शन है सेक्शन 27 जो हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अब Limitation Act का section2 जो है वो इंटरप्रिटेशन क्लॉज है, यानी कि इसमें कुछ डेफिनेशंस दी हुई हैं। सारी ही डेफिनेशंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है judiciary पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं हम लोग सिर्फ उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है वो है टू ए एप्लीकेंट की, ठीक है। फिर उसके बाद टू सी है बिल ऑफ एक्सचेंज की, क्योंकि इसमें टू सी में कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि बिल ऑफ एक्सचेंज में कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, तो includes a hundi and a cheque, इस पे आप लोगों को एमसीक्यू आता है, मतलब प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Then to E defendant की डिफेंडेंट कौन होता है ये भी पूछ लिया जाता है। फिर उसके बाद जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है वो है गुड फेथ की, जो कि टू एच में डिफाइंड है। तो गुड फेथ का मतलब हम सभी को पता है, इसमें भी वही सेम चीज़ लिखी हुई है कि nothing shall be deemed to be done in good faith which is not done with due care and attention. कोई भी ऐसी चीज़ जो भी, जो कि ड्यू केयर और अटेंशन के साथ नहीं की गई है वो गुड फेथ में की गई है, ऐसा नहीं बोला जाएगा। फिर टू आई में डेफिनेशन है प्लेंटिफ की।
टू जे में पीरियड ऑफ लिमिटेशन के बारे में बताया गया है, means the period of limitation prescribed for any suit, appeal और एप्लीकेशन बाय द स्केड्यूल। क्या पीरियड ऑफ लिमिटेशन की डेफिनेशन दी हुई है, वही चीज़ की क्या किसी भी सूट, अपील या फिर एप्लीकेशन को फाइल करने के लिए कितना समय दिया जाएगा, या फिर इसे हम लोग प्रिस्क्राइब्ड पीरियड भी कहते हैं, ठीक है। फिर टू एन में डेफिनेशन है ट्रस्टी की। ट्रस्टी की डेफिनेशन का क्वेश्चन इस तरीके से बन सकता है कि क्या ट्रस्टी के डेफिनेशन में बेनामीदार आता है, तो आपका आंसर होना चाहिए नहीं। अब मॉर्गेजी को भी हम लोग ट्रस्टी कहते हैं। और remaining in the possession after the mortgage has been satisfied और a person in a wrongful possession without title, या फिर कोई ऐसा पर्सन जो कि रॉन्गफुल पोजेशन में है उसके पास उस चीज़ का टाइटल नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने अंडरलाइन करी हुई हैं, ये आप लोग भी अपने बेयर एक्ट में अंडरलाइन कर लो, बिकॉज ये आपके प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। सो या आई होप आप लोगों को यहाँ तक सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आज हम लोगों ने देखा कि Limitation Act क्या होता है, ये किस बारे में बात करता है, इसका इंट्रोडक्शन पूरा हम लोगों ने देखा, और सेक्शन टू में कौन-कौन सी डेफिनेशन आप लोगों को judiciary पॉइंट ऑफ व्यू के लिए पढ़नी है वो भी आज हम लोग ने देखी। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे सेक्शन थ्री की, जो कि प्री के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसकी वीडियो भी आप लोग प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो please let me know in the comment section, और अगर आप लोग इस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.